हलो मैं डियर लर्नर्स आसा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे मैं हूँ अफचल आपके यूटूब चैनल मनेज्मेंट स्टेडी मंत्रा में आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे है इनको डिसकस करेंगे तो यह एक छोटा सा कंसेप्ट है बहुत ही इंपोर्टेंट कंसेप्ट है अगर को अच्छे से पढ़ना चाहते है तो फूर ए साफ मार्केडिंग के रिगाइडिंग आपको किलियर होना चाहिए कि पूरी जो बिसिकली मार्केडिंग है वह फोर पीस 4Cs या 4As या 7Ps of marketing पर ही गोंती है तो इससे पहले अगर आपको 4As of marketing समझना है तो उससे पहले आपको 4Ps of marketing को जानना पड़ेगा और उसके बाद जो concept आया था 4Cs of marketing इनको जानना पड़ेगा तो अच्छे से आप 4As of marketing को relate कर पाएंगे तो अगर अभी तक आपने 4As के बारे में वीडियो नहीं देखिए या 4Cs के बारे वीडियो नहीं देखिए तो आप playlist में जाएए बहां से आप उन वीडियो को दे सकते हैं तो अच्छे से आप 4As of marketing से connect कर सकते हैं क्योंकि इसको 4As of marketing को discuss करने से पहले थोड़ा हम एक recap करते हैं 4Ps के regarding और 4Cs के regarding उनका overview लेते हैं इससे 4As में क्या है है acceptability है आपकी affordability है और accessibility है awareness है चार important elements है जिसे हम बात करते हैं जो concept आया था जिरो में कार्थ ने दिया था 4P सा marketing तो बहाँ पर प्रोड़क्त था प्राइस प्रमोशन था उसके पास रोबर्ट लोटर वन ने concept दिया था 4Cs का तो बहाँ पर customer था और उसके बाद cost थी convenience and communication था तो यह marketing सबसे पहले starting 1960 के round 4P सा marketing आया था जो जिरो में कार्थ ने के द्वारा दिया गया था पर उसके बाद 4C सा marketing लाने की requirement क्यों बनी और उसके after 4C सा marketing क्यों आया को इस requirement रही होगी तब यह concept आया होगी यह बिल्कुल बात से 1960 के round 4P सा marketing आया था तो वो basically कहा था वो एक seller centered approach थी एक seller centered framework था जो basically seller के point of view से बनाया गया था पर जब market में competition बढ़ा मार्केट में जो thinking थी customers की बहुचेंज हो गई उनका जो टेस्ट था बहुचेंज हो गया उनका preference हो गया तो उसके according उसमें addition करा गया उसका अप्ग्रेड बर्जन आया जो 4C सा marketing आया पर देखा कि 4C सा marketing 1980 के round आया था पर उसके बाद भी time है हमेशा बदल रहा है चीजें बदल रहा है cost बदल रही है reachability बदल रही है promotion के तरीके बदल रहे है तो उसके बाद market में 4S marketing आया तो जो 4S marketing है around जग्दी शेड है राजिंदर शिषोधिया ने concept को प्रिपोस करा गया था तो आपको authors के बादे होना चाहिए कि इंडियन आथर है जग्दी शेड एंड राजिंदर शिषोधिया इनका आपको नाम दिया रखना है कि directly question वो पूछ सकते हैं कि concept किसके द्वारा दिया गया है इड वास डवलब्ड आज अज अजन एडिशन इन दा फोर पीस मार्केटिंग तो किसकी एडिशन में डवलब हो आता है जो फोर पीस मार्केटिंग मिक्स है that provides आक कंजूमर परस्पक्टिश इवाउट पूडट इनको कस्टूमर के प्रस्पक्टिश के रिगाडिंग बन से पहले हैं आप आता है acceptability in forays of marketing जो acceptability है एक important components है acceptability basically क्या होता है acceptability is an essential factor यह बहुत ही essential factor है when it comes to marketing your product right for your product to be successful it must be accepted by your consumers therefore acceptance isn't a crucial factor to consider when creating and marketing strategy for your product right several factors can impact the success of your products including quality of products itself the price of the products and how easy the products is in use there are two types of approach aspects which are functionally acceptability and psychological acceptability अब इसको हम general भासा में समझते हैं कि acceptability क्या है acceptability basically आपका products के regarding उसे relate करता है products के regarding जो आपका products है जो आपकी services है जो आपका goods है वो market में कितने acceptable है customer उसको accept कर रहा है नहीं कर रहा है अब customer क्यों आपका accept करेगा कि अगर products की quality क्या है products की packaging क्या है जो products की labeling क्या है उसका जो products आपने बनाया है वो customers की जो needs है जो customers की desire है उनको आपने fulfill करने के लिए अगर बनाया है तो definitely market में आपके products की acceptability होगी तो आपको अगर अपने products design करना है अपने आपको service को provide करना है या आपको goods को design करना है तो पहले आप customer की needs है उनकी जो design है उनको आप identify करेंगे identify करने के उनकी according उनकी जो needs है उनको fulfill करने के लिए आप products बराएंगे ताकि आपका एक ही मोटो रहेगा कि customer satisfaction किस परकार होना चाहिए तो acceptability किस परकार हो सकती है आपकी functional acceptability हो सकती है या आपकी psychological acceptability हो सकती है आप functional acceptability क्या है कि जो आपने products बनाया तो वह functionally जो customers की need fulfill कर रहा है नहीं कर रहा है आपने manufacture कर दी तो जो कार है वो एक functionally जो customers की requirement है उसको functionally fulfill कर रही है और नहीं कर रही है तो वो आपकी acceptability कह जाएगी अब psychological acceptability क्या होगी कि जो customer psychological इतना accept के लिए ready है नहीं क्योंकि customer का अलग अलग customer होते है एक rich customer है एक middle level customer है एक high एक superior प्रीमियर customer होते हैं तो उनको भी आपको देके products बनाना है तो psychological acceptability ही होती है कि अगर आपका functionally तो car आपकी ठीक है पर आपका psychological वो आप किसी film star को ले सकते हो या किसी celebrity को आप ले सकते हो तो उन्होंने वो cheap car purchase नहीं कर सकते हैं क्योंकि functionally तो same है वो भी drive करेगी वो भी आपको जहां जा बहां जाएगी फर psychologically वो acceptability नहीं है क्योंकि उनको अपनी image के recording अपनी life of living of standard के recording अपनी reputation के recording उनको वो satisfied नहीं कर रही है तो psychological basically acceptability यह होती है कि जो person है जो customers है वो उनकी psychologically need fulfill हो रही है नहीं हो रही है second element आता है इसमें affordability, affordability नाम से किलिए होगा कि ऐसा products ऐसी services जो market में आपकी affordable है या नहीं और reasonable है नहीं अब यह किस से relate करेगा यह आपका relate करेगा basically price से relate करेगा कि आपने जो products बनाया जो आप service दे रहे हो उसका price reasonable है या नहीं आप बहुत costly products बना दोगे तो वो customer के लिए affordable नहीं होगा तो आपको products ऐसा बनाना है competition भी beat कर सके और customer उसको आराम से अफ़र्ट कर सके रही अफ़र्डवलटी means ability to effort something with the necessary resources and money and how cost effective products तो आपको क्या करना है उससे affordability आती है आपको products बनाना है cost effective products बनाना है जहां पर आपको economies आप scale पर बहुत focus करना है ताक कि आपकी per unit product की cost कमाएगी तो आप a reasonable price market में दे पाएंगे there are many ways the business can sell their products and services but some of the most common strategy are advertising direct sales and distribution right when marketing your products or services you want to remember more affordable your products or services the better is for your service psychological affordability and economic affordability तो basically जो आपकी affordability है वो आपकी किस प्रिकार होना चाहिए एक आपकी economical affordability होना चाहिए कि आपका reasonable price है तो उसको भी आपको देख के बनाना है तो वो आपका affordable है और इसके लाब आप psychological affordability होना चाहिए कि जो उनकी psychology है customers की या consumers की उसके point of view से भी affordable होना चाहिए यहांपर जो third element आता है वो basically आपका आता है accessibility, accessibility किससे relate करता है यह basically जो relate करता है यह हमारा जो place था उससे यह relate करता है accessibility या आपकी availability, accessibility माने एक reach होती है कि आप जहां पर access करना चाहते है आप उस place की regarding होती है, तो accessibility क्या है, is the idea of making your products or services easily accessible to your customer, to your everyone, right, तो जो आपका products है, जो आपकी services है वो आपकी easily customer तक available है, you want to ensure that everyone can get your products or services and have a good experience with it, कि आपको यह ensure करना पड़ेगा, ensure कि जो आपका products है, वो हर एक person आपके products को अच्छे से, उसको reach out कर सके, आपकी service को reach out कर सके, एक अच्छा experience होना चाहिए उसके, right, about being open to everyone no matter their social background, you can think of accessibility as two things, how easy it is for the people to get your products and how easy them to use other products, तो आपको यह ensure करना पड़ेगा कि जो आपका products है, वो कितना people के लिए easy है, कितने वो कर सकते हैं, और वो कितना easy तरीके से उसको use कर सकते हैं, right, यह सारे जो आपके accessibility है, वो आपके इसी components के अंदर आएगी, तो इसकी भी two types तो आपका customer convenience क्या है, यह customers availability क्या है, यहनि customers की जो आपको देखना customers के point of view से कि आपके products वो कितना अच्छी availability है, कितना वो accessibility है, कैसे easily purchase कर सकता है, और कैसे वो easy तरीके से उसको use कर सकता है, इसके बाद guys, यहाँ पर आएगा awareness, awareness जो basically आपसे relate करता है, किससे relate करता है, यह basically आपका करता है, आप promotion से right, promotion से आपका relate करता है, awareness is the first step in any marketing campaign, right, जो awareness है वो आपका पहला step है, आप कोई भी marketing campaign करते है, and it is process of creating attention and interest in the product and services and idea, जो क्या होता है, जो आपका products है, जो आपकी service है, जो आपकी idea है, उसके जो interest होता है, उसका attention है, उसको create करने में help करता है, अगर आपका marketing campaign है, क्यों हम marketing क्यों करते हैं, ताकि जो हमारे projects हैं, जो हमारी services हैं, जो हमारे ideas हैं, उनकी attention बड़े market में, उनके बारे में interest create हो market में, तो awareness is essential, because it helps build confidence among potential customers, जो हमारे potential customers हैं, उनके बीचे confidence को build up करता है, and if you are aware of your business, they are more likely to trust and purchase of you, जब people आपके business के बारे में aware होंगे, आपके projects के बारे में जानेंगे, तो वो बहुत easily trust करेंगे, और easily आपके projects को purchase करेंगे, और क्योंकि वो आपके projects के बारे में, आपकी service के बारे में already awareness को, awareness can be achieved in many ways, जो awareness है वो कई तरीके सुचती है, you can advertise your business online, जो आपका business है उसके आप advertise कर सकते हैं, online कर सकते हैं, advertise या आप offline कर सकते हैं, through social media, इससे आपका facebook हो गया, whatsapp हो गया, tutor हो गया, इनके थो भी अपने products की आप advertisement कर सकते हैं, या in person, या आप बाड़ा मौत के थो भी अपने advertisement कर सकते हैं, तो different different mode हैं आप promotion के या awareness के उनके थो आप अपने products की आप service की awareness कर सकते हैं, मार्केट के अंदर, you can also build a loyal customer based by offering a great product and services at affordable price, तो basically आपके जो product है, जो service है उसकी awareness कैसे market में आएगी, आपको देखना की products की knowledge कितनी है, और आपके brand की awareness कितनी है, तो आपको अपने products की knowledge के बारे में बताना पड़ेगा, उसका promotion कराना पड़ेगा, promotion आपका बहुत अलग तरीके से आप advertisement दे सकते हो, अपना sales promotion कर सकते हो, public study कर सकते हो, PR and public relations, जो आपके relations होते हैं, उनको create कर सकते हो, वर्डा माउथ कर सकते हो, ऐसे हैं आपको अपनी जो brand awareness है, अपने brand के बारे में आपको awareness create करना पड़ेगा, तो यह चार important elements हैं, चार important components हैं, जो फ्लोरे सा marketing mix बोला जाता है, तो आपको ध्यार रखना है, सबसे पहले आपका आता है, वहाँ पर acceptability, फिर आपका affordability, फिर accessibility and आपका आता है awareness, चार elements हैं, तो आपको ध्यार रखना किसके द्वारा concept दिया गया है, जगदी सेट राजिंदर शिशोदिया के द्वारा यह concept पर पोस करा गया था, लटेस concept from marketing है, तो guys, अगर आपको यह video अच्छी लगी हो, आपके लिए informative है, तो please video को like करिए, और ज्यादा से ज्यादा share करिए, अगर आप channel पे नहीं है, channel आपने subscribe नहीं करा है, तो सबसे पहल icon है, उसको on कर दीजिए, ताकि आने वाले videos का notification आपके पास पहुंची, अगर कोई आपकी doubts है, कुछ आपकी query है, या आप another topic पे video चाहते हैं, तो please comment करिए, और जो हमारा telegram link है, उसको आप join कर सकती है, thank you, have a nice day.